Food food health and hygiene का जो रिमेनिंग पार्ट था, उसी को हम लोग पढ़ रहे हैं साइंस में। कम्युनिकेबल डिसीजेस छूत की बीमारियाँ। Disease that spread one infected person to another in known as a communicable disease जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बीमारी फैलती है, छूने से उसको हम छूत की बीमारी कहते हैं। These are causes by very tiny organism called the pathogen ये छोटे छोटे जीवों से होती है, जिसे हम पैथोगॉन्स कहते हैं, रोगजनक कहते हैं। ये सच एज ए बैक्टीरिया इसमें जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ, यानी जीवगण, फंगी, कवक एंड वॉर्म्स कीड़े आते हैं। All these pathogens can spread through the air ये सभी जो हैं जो रोगजनक हैं, वो बीमारी हमें एयर हवा के द्वारा वाटर पानी के द्वारा इन्फेक्टेड फ़ूड दूषित भोजन करने से direct contact with the infected person और इंसेक्ट बाइट किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से, किसी के कीड़े के काटने से होता है। एयर बॉर्न डिसीजेस हवा जनित होने वाली बीमारियाँ। When any individual suffering from a infection disease sneeze cough germs the disease spreaded in the air जब कोई व्यक्ति संक्रमित है और वह खांसता है स्नीजी छींकता है, कफ खांसता है तो जो कीटाणु हैं वो हवा में फैल जाते हैं। These germs can infected the individual breathe the same अगर ऐसा ही कोई व्यक्ति वहाँ खड़ा हुआ है और उस समय हवा लेगा तो वो भी उसी तरीके से बीमार हो जाएगा। Children can get infected more बच्चे बहुत जल्दी बीमार होते हैं। Some common example of these disease are flu कुछ इस तरीके की बीमारियों के उदाहरण हैं, जैसे फ्लू फ्लू का मतलब होता है आपको जुकाम के साथ बुखार और बदन दर्द होना। कोल्ड जो है आपको सर्दी लग जाना, कफ खांसी हो जाना, वूपिंग कफ, कुकर खांसी हो जाना, मीजल्स खचरा, खसरा की बीमारी हो जाना और डिप्थीरिया। डिप्थीरिया का मतलब होता है गले में सांस लेने में दिक्कत होना एंड ट्यूबरक्लोसिस टीबी की बीमारी होना। वाटर बॉर्न डिसीज, पानी से फैलने वाली बीमारियाँ। Water borne diseases spread through the drinking of waters containment by human और एनिमल फीसीज पानी से होने वाली जो बीमारियाँ होती हैं, वो दूषित पानी से होती हैं, जब मनुष्य या जानवरों के द्वारा उसमें मल छोड़ा जाता है। When a person drinks contaminant waters जब कोई भी व्यक्ति जो है दूषित पानी पीता है germ disease enter the body तो कीटाणु उसके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं and the person get infected और व्यक्ति जो है संक्रमित हो जाता है। Thus a large number of people who drink contaminant water fall ill इस प्रकार जो लोग दूषित पानी पीते हैं, वो बीमार होते हैं। Some common example of water borne diseases are कुछ जो है पानी से होने वाली बीमारियाँ हैं, उसमें आपका टाइफाइड है, मियादी बुखार है, पोलियो है, डायरिया यानी अतिसार है, जॉइंटिस पीलिया है, डिसेंट्री पेचिस है। Diarrhoea is the common disease that spreads like epidemic during the monsoon through the contaminated water. Diarrhoea जो बीमारी है, जब मानसून बरसात का मौसम आता है तो दूषित पानी होने से ये बीमारी इतनी फैल जाती है कि ये एपिडेमिक बन जाती है, एक महामारी का रूप ले लेती है। फ़ूड बॉर्न डिसीजेस भोजन से होने वाली बीमारियाँ, जो दूषित भोजन से होने वाली बीमारियाँ। Food borne disease are causes by the consuming contaminated food ये जो बीमारी है वही सेम कारण है, दूषित भोजन करने से होती हैं। Germs of disease easily entered uncovered food कीटाणु जो होते हैं बिना ढके भोजन में प्रवेश कर जाते हैं। Uncovered food item are commonly sold by vendors by road side बिना ढका हुआ भोजन जो होते हैं, फेरी वाले सड़क के किनारे बेचते हैं। A lot of dust enters these food items बहुत सी जो है मिट्टी इस फ़ूड में, मिट्टी फ़ूड आइटम्स में, भोजन सामग्री में प्रवेश कर जाती है। There is a swarm of flies all around of them चारों ओर मक्खियों का झुंड जो है घूमता रहता है। स्वार्म में होता है मक्खियों का झुंड। Flies and dust are the big carriers of germs of diseases मक्खी और धूल जो होती है वो सबसे बड़े कीटाणुओं को ले जाने वाले कारण होते हैं जिससे बीमारियाँ होती हैं। Fly sit on the food items मक्खियाँ जो होती हैं वो भोजन सामग्री बैठ जाती हैं and leave germs on them और उस पर कीटाणु छोड़ देती हैं। सिमिलरली इसी तरीके से dust particles also contain germs इसी तरीके से धूल के कण भी जो है कीटाणु ले जाते हैं। These dust particle fall on the uncovered food item sold by the road side vendors इसी तरीके से ये जो फ़ूड आइटम है, वो ज़्यादातर जो है बिना ढका हुआ भोजन जो सड़क के किनारे फेरी वाले बेचते हैं। When a healthy person eat these food item और जब एक स्वस्थ व्यक्ति इस तरह का भोजन खाता है the person fall वो व्यक्ति बीमार पड़ जाता है। Sometimes food is handed by people whose hands are not properly clean कभी कभी ऐसे आदमियों के द्वारा भोजन दिया जाता है जिनके हाथ तक साफ़ नहीं है। दस, इस प्रकार germs prevent on their hand and under their finger nails enter the food items and causes disease इस तरीके से जो कीटाणु जो होते हैं, उनके हाथों से और उनके जो नाखून के अंदर गंदगी भरी हुई होती है, उससे वो हमारे भोजन सामग्री में मिल जाते हैं और हम बीमार पड़ जाते हैं। Most common disease in this category are जो इसमें मुख्य बीमारियाँ आती हैं, उसमें कालरा आपका हैजा हो गया, टाइफाइड जो है मियादी बुखार हो गया, डिसेंट्री पेचिस हो गई, डायरिया आपका अतिसार हो गया। This disease spreaded by the contaminated food as well as contaminated water ये बीमारियाँ जो है दूषित भोजन और दूषित पानी से होती हैं। थ्रू डायरेक्ट कॉन्टेक्ट किसी के सीधे संपर्क में आने से। Some diseases are causes by the direct contact with the patients कुछ बीमारियाँ किसी मरीज़ के सीधे संपर्क में आने से हो जाती हैं। Direct contact means touching the patient सीधे संपर्क में आने का मतलब होता है मरीज़ को टचिंग करना, छूना। Using his cloth utensil ETC उसके कपड़े और बर्तन का उपयोग करना। Common disease in this category इसमें जो मुख्य बीमारियाँ आती हैं, उसमें आपकी खुजली है, इच मिस खुजली और स्केबीज मिस खाज रिंगवॉर्म मिस दाद, मीजल मिस खचरा और चिकन पॉक्स मिस चेचक इत्यादि है। वेक्टर बॉर्न डिसीजेस कीट पतंगों से होने वाली बीमारियाँ। Diseases spread by vector such as house flies कुछ बीमारियाँ कीट पतंगों से फैलती हैं सच एज जैसे कि घरेलू मक्खी है मॉस्किटो मच्छर है and cockroach are known the vector borne disease इनको जो है हम वेक्टर बॉर्न डिसीजेस कहते हैं।
Mosquito may carry the virus of dengue और malaria parasite which may causes dengue और मलेरिया। मॉस्किटो जो होता है, मच्छर जो होता है डेंगू का वायरस जो विषाणु है, वायरस में विषाणु जो मच्छर है, वो डेंगू और मलेरिया परजीवी का विषाणु अपने साथ लेके चलता है। फॉर एग्ज़ाम्पल उदाहरण के तौर पर when a female Anopheles mosquito suck the blood of a person suffering from malaria germs of malaria enter the mosquitoes bodies अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को एक मादा मच्छर एनोफिलीज मॉस्किटो ने उसके खून को चूस लिया और उसके खून को चूसने से उस व्यक्ति को मलेरिया था तो वो मलेरिया के कीटाणु उस मच्छर में आ जाते हैं। नेक्स्ट उसके बाद when it sting healthy person जब वो एक स्वस्थ व्यक्ति को काटेगा मच्छर it leaves the germs malaria inside in body तो उसके शरीर में वो मलेरिया के कीटाणु पहुँचा देगा। Soon the healthy person suffer from malaria and the chain grows like an epidemic शीघ्र जो है, एक स्वस्थ आदमी को भी मलेरिया हो जाएगा। इस तरीके से ये जो है, श्रृंखला बढ़ती जाएगी और एन एपिडेमिक महामारी फैल जाएगी। सिमिलरली ठीक इसी तरीके से एन इन्फेक्टेड एडिस मॉस्किटो इसी तरीके से जो एडिस मच्छर है, वो भी ट्रांसमिट फैलाता है डेंगू का वायरस डेंगू का विषाणु फैलाता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में when it stinging जब वो किसी को काटता है। Prevention of communicable disease communicable disease से बचने के क्या क्या तरीके हैं? The immunization is the way protecting the human body against the infection disease through the vaccine हमें चाहिए लोगों के अंदर रोग प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ानी चाहिए और वो बढ़ा, बढ़ तभी पाएगी जब हम उनके वैक्सीन लगवाएँगे। Immunization prepares our body to fight diseases if we are in contact with the futures जो रोग प्रतिरक्षा हमारे शरीर में बढ़ जाती है, वो भविष्य में आने वाली बीमारियों से लड़ती है। Young children must be vaccined to get immunity बच्चों, जो नौजवान बच्चों का समुदाय है, उनके जो है वैक्सीन लगना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, बच्चे के वैक्सीन लग रही है। और रेसिस्टेंस में मैनी डिसीज सच और उनके अंदर, शरीर के अंदर रोग प्रतिरक्षा क्षमता इतनी बढ़ जाए, जैसे कुछ बीमारियाँ पोलो है, डिप्थीरिया है, वूपिंग कफ है, इससे वो बचे रहें। Hygiene की बात करते हैं, स्वच्छता की बात करते हैं। Hygiene may be defined as science is a cleanness विज्ञान जो है, Hygiene को जो है स्वच्छता मानती है। That ensures good health and prevents diseases उन विज्ञान का मानना है कि इससे हमारा शरीर स्वस्थ रहता है और हम बीमारियों से बचे रहते हैं। To keep our self free from diseases and to have a good health इससे क्या होता है, एक तो हम बीमारियों से बचे रहते हैं और हमारा दूसरा स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। We should be careful about hygiene हमें अपने स्वच्छता के प्रति सदैव सावधान रहना चाहिए। The various practice that help बहुत सारी चीज़ों का अगर हम अभ्यास करते हैं तो help in maintaining good health तो हम अपने अच्छे स्वास्थ्य को बनाने में हमें सहायता मिलती है। Are called Hygiene जिसे हम जो है Hygiene कहते हैं, स्वच्छता कहते हैं। अगर हम अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रहते हैं और उसका अभ्यास करते हैं तो वही स्वच्छता कहलाती है। Unhygiene condition in surrounding lead of disease जिस जगह अस्वच्छता होगी वहाँ के परिवेश में बीमारियाँ बढ़ती हैं। It is necessary to adopt the hygiene habits in common community हमें ये चाहिए कि जो स्वच्छता की आदतें हैं वो एक समुदाय में बहुत आवश्यक है। जैसे स्कूल है एंड अदर प्लेसेस और भी कई स्थान है। Here are the some ways to maintain the proper hygiene यहाँ पर जो है सही तरीके से स्वच्छता को बनाए रखना चाहिए। स्वच्छता को बनाए रखने के लिए हमें क्या क्या करना है? Wash our hand thoroughly with the soap after using the toilet toilet जाने के बाद अपने हाथ साबुन से धोना चाहिए। Wash your hand with soap before and after having our meals अपना खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हाथ साबुन से धोना चाहिए। Take a bath daily remove the sweat dust and germs from the body it would also make you feel fresh हमें जो है टेक ए बाथ हमें रोज नहाना चाहिए, हमें रोज नहाना चाहिए। इससे क्या होता है? रिमूव में हट जाते हैं स्वेट में पसीना, इससे हमारा पसीना हट जाता है। और dust and germs from the body और हमारे शरीर के अंदर जो धूल है, कीटाणु है, पसीना है, ये सब नहाने से साफ हो जाते हैं। It would also make you feel fresh नहाने से हम अपने आप को तरोताजा भी महसूस करते हैं। Rinse your eyes with cold water while bathing जब आप नहा रहे हो तो ठंडे पानी से अपनी आँखें जरूर धोइए। Brush your teeth twice a day to avoid the build up plaque हमें जो है ब्रश दिन में दो बार करना चाहिए, जिससे कि हम प्लक प्लक मिस होता है, दांतों पर एक गंदी परत जम जाती है। उससे बचने के लिए हमें दो बार ब्रश करना चाहिए। Brushing remove the food particles that are stuck in the teeth brush जो होता है वो हमारे दांतों के अंदर जो भोजन फंस जाता है स्टक जो फंस जाता है, उसको जो है बाहर निकाल देता है। And help the prevent growth of germs और हमारे मुँह में जो कीटाणु बढ़ने वाले होते हैं, उनको रोक देता है। Massaging the gums gently keep the teeth strong and healthy अपने मसूड़ों पे हमें मसाज करना चाहिए। मसाज का मतलब धीमे धीमे रगड़ना चाहिए, जिससे कि ये अच्छे बने रहें और दांत हमारे मजबूत और स्वस्थ बने रहें। Trim your nails regularly और अपने नाखून नियमित रूप से काटते रहें, यानी जब भी आपके नाखून बड़े हों तो उनको काट लें। Cleaning the tongue with a tongue cleaner जीभ साफ करने वाले से अपनी जीभ की सफाई करते रहें। Helps prevent the bad breath इससे हमारे मुँह से आने वाली बदबू की साँसें रुक जाती हैं। रेगुलर एक्सरसाइज नियमित व्यायाम। Most of the disease are result of inactive life style ज्यादातर बीमारियाँ जो हैं वो हमारी सुस्ती का ही परिणाम है। We must exercise regularly To maintain good health अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए हमें जो है व्यायाम बहुत आवश्यक है। Exercise is the best way to keep the digestive system in proper working condition व्यायाम करने से हमारे शरीर का पाचन तंत्र जो है ठीक से काम करता है। It improve the food circulation and tones of the muscles यह हमारे अंदर खून के संचार को बढ़ाता है और हमारी मांसपेशियों को भी मजबूत करता है। वॉकिंग टहलना रनिंग दौड़ना एंड प्लेइंग आउटडोर गेम्स और घर के बाहर खेले जाने वाले खेलों को खेलना आर सेम यूजफुल एक्सरसाइज ये भी हमारे लिए एक व्यायाम ही होती है। Yoga also help the body and mind healthy yoga से भी हमारा जो है मस्तिष्क, शरीर और मस्तिष्क स्वस्थ रहता है। The various yoga posture strength in feet बहुत सारे योग की मुद्रा से हमारे जो फीट हैं वो मजबूत हो जाते हैं। टांगे, हाथ, पेट का जो हिस्सा है, लोअर बैक, पीठ का हिस्सा है और हमारी टांगे हैंगी एंड शोल्डर मसल और मांसपेशियाँ, ये सभी की सभी जो है योगा करने से मजबूत बन जाती हैं। गुड पॉस्चर्स, सही मुद्रा। Postures refer to the position. Posture का मतलब होता है आपकी बैठने की स्थिति। In which we keep our body while doing a different activities like standing. हम अपने शरीर को कई गतिविधियाँ करते समय कर, ये ध्यान रखना चाहिए कि जैसे हम खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हैं, चल रहे हैं, बेंडिंग झुक रहे हैं, ले डाउन नीचे उतर रहे हैं, तो हमें अपने शरीर की जो पोजीशन है वो पीठ की सही रखनी चाहिए। देखिए ये पोस्चर है, आप कुर्सी पे बैठे हैं तो आप ऐसे होना चाहिए, और अगर आप इस तरह से बैठ गए तो ये गलत हैगा। तो हमें हमेशा इस तरीके से अपनी पीठ को सीधा रखना चाहिए। We must keep our back straight, हमें अपनी पीठ को सीधा रखना चाहिए while doing any these activities. कोई भी हम गतिविधि कर रहे हैं यानी कोई भी काम कर रहे हैं। Good postures give us a smart look. अच्छी आकृति हमें जो है सुंदर बनाती है। टू our body, हमारे शरीर को खूबसूरत बनाती है, सुंदर बनाती है। And prevents problem such as a back, और कई जो हमारी समस्याएँ हैं उनको भी रोकती है, जैसे कि बैक एच, पीठ में दर्द होना, मस्कुलर पेन, मांसपेशियों में दर्द होना, एंड स्ट्रेन और तनाव होने से भी हम बचते हैं। इनकरेक्ट पॉस्चर्स में लीड मैनी डिसीजेस, गलत मुद्रा जो है हमें कई बीमारियाँ देती है। रेस्ट यानी आराम। After a day activities our body need rest. दिन भर की गतिविधि यानी काम करने के पश्चात हमारे शरीर को रेस्ट चाहिए, आराम चाहिए। Rest is essential to restore energy. आराम करने से हमारे शरीर के अंदर पुनः ऊर्जा संचारित हो जाती है, यानी फिर ताकत आ जाती है। Sleep is the best way to rest. आराम का सही तरीका है स्लीप यानी सोना। सोना ही सबसे अच्छा आराम माना जाता है। ड्यूरिंग स्लीप जब हम सोते हैं, our body body gets time to repair damage tissues and cell as well as to relax. तो हमारे शरीर के जो शरीर है, उसके जो टिश्यूज हैं, ऊतक हैं, जो डैमेज हो गए हैं, उनकी मरम्मत हो जाती है और हमारी कोशिकाएँ को भी आराम मिल जाता है। नाउ डेज़ आजकल children waste their times to watching televisions आजकल बच्चे अपना बहुत सारा समय जो है टीवी देखने में बर्बाद कर रहे हैं या working on a computer during the late hours in the night या रात, देर रात जो है कंप्यूटर पर काम करते रहते हैं। Excessive television viewing among the childrens leads to a lower attention ज़्यादा बच्चे, ज़्यादा अगर टीवी बच्चे देखेंगे तो बच्चों के अंदर जो है उनका ध्यान में कमी आ जाएगी एंड पुअरर ब्रेन डेवलपमेंट्स और उनका जो ब्रेन है वो पुअरर हो जाएगा, यानी जो उनका मस्तिष्क है वो बहुत ही कमज़ोर हो जाएगा। इसलिए बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा टीवी नहीं देखना चाहिए। जय हिंद।